यही इसका काफी सुन्दर लगता देखने में डिजीटल टाइप में हेलो एब्रीवन विल्कम बैक टो माइ न्यू अनदर विडियो तो आज मैं इंडिया का नमबर वन एस्यू भी आपके सामने परजेंट कर रहा हूं यह आप देख सकते हैं बिल्कुल फेस्लिप्ट वारियंट है इसमें आपको फ्रंट डिजाइन नैक्सॉन में पहले कुछ और मिलता था और अभी आपको कुछ और मिल रहा है और जो कि अभी जो मिल रहा है फेस्लिप्ट में वो काफी अट्राक्टिव दिख रही है और काफी क्यूट और सुन्दर लग रही है गाड़ी देखने में आप देख सकते हैं यहां नैक्सॉन खड़िये फेस्लिप्ट वाली और इधर साइड में आप देख सकते हैं इसके पहले जो थी वो वाली तो आपको कौन सा अच्छा लग रहा है वो आप खुद ही जज कर सकते हैं खुद में इसमें टोटल आपको सेवेन कलर आप्सन मिल जाता है तो आप अपने कॉर्डिंग कलर को भी सेलेक्ट कर सकते हैं तो आईए मैं आपको सबसे पहले इसका एक की दिखा देता हूं बट इसमें दो की है देख सकते हैं आपको टाटा की लोगों मिल जाती है दोनों आपको मैनुवल की ही मिलता है और इसमें यह बेस वाइरेंट है इसलिए आपको मैनुवल की ही मिल रहा है आप टॉप मोडल भी लोग है तो उसमें आपको किले सिंट्री वाला रिमॉंट की आप को मिल जाएगा तो आए फ्रंट डिजाइन से फ़ले स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर LED DRL आपको मिल जाता है जो कि काफी अच्छी लगती है देखने में और इसके नीचे भी आपको LED फ्रंट में दिया गया है ताकि पूरा बोल्ड लगे और एस्यूवी टाइप में लगे देखने में और यहाँ पर भी आपको पूरा ब्लाक फ्निसिंग का काम किया गया है बीच में आपको अब पहले मतलब टाटा का जो लोगो है यहाँ पर देख सकते हैं बड़ा था लेकि केंटर में आपको नंबर प्लेट का जगह मिल जाता है और इसका नीचे का कुछ डिजाइन देख सकते हैं तो आप बताएं कि आपको कौन सा इसमें डिजाइन पसंद पढ़ रहा है पुरानी वाली मॉडल में या तो यह नई वाली जो खड़ी है यह मॉडल आपको काफी बलकी सी लग रही है और काफी बड़ी लग भी लगती है गाड़ी देखने में साइट प्रोफाइल से भी देख सकते हैं तो यहां पर आपको मिल जाता है एक श्टील वील और श्टील वील आपको 16 इंच का ही मिलता है एक सो पंचानवे साथ आर सुल्ला और इसमें आपको पांच नट है इसमें और यह क्लैडिंग देख सकते हैं पीछे तक का गया हुआ है और ग्राउन क्लेरंस भी काफी अच्छी है मैं आपको डाइमेंशन सारा कुछ थोड़ी दियर में बता दूँगा फहले आप साइट प्रोफाइल देख ले और यहां प आपको दो वाइपर्स और दो वासर मिल जाता है और यहां पर आपको डोर हैंडल जो है ब्लैक कलर में आपको मिल जाता है आप यहां पर क्रोम का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं और यहां पर देख सकते हैं यह भी लाइनिंग जो है ना भाई यह भी काफी सुन्दर लग रह भी है और ये इसका और यहीं इसका रेर विली और यह भी आपको 16 इंच का ही मिल जाता है तो वाईए मैं आपको बता देंज्ट था हूज कुम से त्रफिसकी आपको लंबाई मिल जाती है तीन हजारोसौ35 म Key और गारी क्लिरेंस भी ठीक था की है और नेक्सोन काफी डिमांडिंग गाड़ी है मतलब गड़े उड़े में भी आप अराम से इसे निकाल सकते हैं तो 208 mm का आपका ग्रॉण क्लिरेंस इसमें कमपनी प्रॉइट कर देती है और इसमें आपको 44,0-15 प्रॉइट में दिखा दूँगा इसका बूट सपैस थी आप देख सकते हैं हो चुक है फ्रंट में आप आगे में देख सकते हैं एक नेक्स ओन खड़ी है उसका पीछे का प्रोफाइल और इसका देख सकते हैं प्रोफाइल चेंजिंग है ना भाई तो आप देख सकते हैं अपर फ्रंट यहां पे सबसे पहले आपको यहां LED लाइट मिल जाता जो कि टे आपको मिल जाता है देख सकते रिफ्लेक्टर लाइट और एक सेंसर और इधर एक टोटल आपको इसमें पीछे दो सेंसर का उपस़न मिल जाता है NXon का यहां पर Chrome Finis is वाला bagging और इसके नीचे आपको gonna सेंटर मिल जाता है और इसका कुछ से देख सकते आं इसका पीछे का बंपर आपको यहां पर ब्लाक केलर में आपको कुछ फिनिसिंग देखने को मिल जा रहा है और उपर में रूफ रेल नहीं मिला हुआ है लेकिन पुरानी वाली में जो है उसमें मिला हुआ है यह बेस वारियंट है इसलिए इसमें कमपणी नहीं दे रही होगी तो अब मैं आपको इसका बूट एस पेस एक पर दिखा देता हूं और लेकिन इसमें आपको कैमरा वेगरा भी नहीं मिल रहा है यह भी आप चान ले और इसमें आपको एक खम बता देते हैं इसमें पिछे बूट आपको खुलना होगा तो पीछे में बटन नहीं दिया गया जै एक आपको अंदर में ही बटन इया गया है बूट आपएन करने के लिए ड्राइबर के पास ही वहां से आप कर सकते हैं तो इसका देख सकते हैं 382 लिटर का बूट स्पेस पीछे में आपको यहां पर दो हूक भी मिल जा रहा है पार्सल ट्रे का ओपसन नहीं है इसमें और यहां पर आपको एमर्जेंट्सी ट्राइंगल मिल जाता है और इसके नीच अग्जेस्टेवल हेड्रेस्ट वाला सीट आपको मिल जाता है और यहां पर आपको एक और एक दो एलेडी लाइट्स का ओपसन मिल जा रहा है देखने को तो यह था इसका कुछ बूट स्पेस तो अब चलते हैं अंदर में और मैं आपको दिखा देता हूं अंदर की फीच ते हैं और यहां पर आपको अंब्रेला होल्डर भी मिल जा रहा है और इदर छोटा सा स्पेस अंब्रेला यहां देख सकते हैं चापा हुआ है और इसमें आपका म्यूजिक सिस्टम बगरा कुछ भी नहीं लगा हुआ है आपको लगवाना पड़ेगा इसमें मैनुवल आप एटजेस्ट करना पड़ेगा आपको और यहां पर सीट है जोकि फाब्रेक फनीसिंग में आपको सीट मिल जाता है और यह भी एड़ेस्टेबल सीट है आप रिकलाइन एंगल को एड़ेस्ट कर सकते हैं और यहां मैनुवल है तो फ्री पाइंडल्स आपको मिल जा रह रहा है और इसमें एक नई features अट हुई है, जो कि यहां पर आप चाभी को जैसे ही on करोगे सबस्ट के आपको टाटा का एक लोगो छब जायगा जो की काफी अच्छा लगता देखने में, समार्ट लगता है लगता है जिसमें आपको थ्री मोट्स भी मिल जाता है सीटी एकनोमी और स्पोर्ट थ्री मोट्स का और साइड में आपको आर्पीम बगरा इंजन हीटिंग फ्यूल और डोर अगर खुल ला है तो वो भी सो करेगा फ्यूल रेंज किलोमेटर एवरेज ट्रीप बहुत सारा फीचर्स इ मिल जाता है वाइपर्स की कंट्रोल और राइट साइड में आपको मिल जाता है हेड लाइट की कंट्रोल और इसका यह टाटा का लोगो मैं आपको एक बार आफ करके भी दिखाता हूं यहां पर पूरा ब्लैक हो जाएगा हो गया ना फिर से स्कॉण हो गया और यह आपको टील्ट श्टेरिंग मिल जाता है कि यह देख सकते हैं टील्ट और इसमें आपको airbag का यहाँ पे बैजिंग मिल जाता है इसमें total six airbag आप टॉटल लो या तो आप बेस मोडल लो आपको standard इसमें कर दिया गया है मतलब six airbag का option आपको मिलेगा ही और यहाँ पे आपको manual AC का option यहाँ आपको मिल जाता है पीछे boot open करने के लिए देख सकते हैं प और यहाँ 12 volt का charging socket मिल जा रहा है यह smart variant है Tata Nexon की smart variant सबसे base में भी आई है और यह आपका five speed manual transmission के साथ है एक reverse छे total और यहाँ पे छोटा सा space मिल जाता है इधर कप आप रख सकते हैं और यहाँ पे भी छोटा सा space मिल जाता है इसमें आपको armrest का option नहीं है लेकिन आप top model देख सकते हैं और इसमें काफी अच्छी बात कि आपको LED light का option मिल जाता है अंदर के लिए और यहाँ पे आपको sun visor मिल जा रहा है और इस साइड भी आपको sun visor मिल जा रहा है इसमें तो आपको भाई यहाँ पे mirrors भी प्रोवाइड कर दिया company और यहाँ पे आपको देख सक है और इस साइड नहीं है और यहाँ पे भी आपको airbag का बाइजिंग और यह seatbelt driver के लिए आपको काफी बड़ी सी glove box company दे देती है और इसमें आपको manual book और फर्स्ट आइट किट बगरा मिल जाता है और इसमें सबसे बड़ी बात कि इसमें आपको music system company नहीं देती है इसमें लगवाना पड़ेगा aftermarket या तो company से आप जहां से भी लगवा सकते हैं और इसकी interior कुछ dashboard देख सकते हैं पुरा black finishing दी गई है इधर door panel भी और उधर भी आपको power window मिल जाता है और twitter लगाने का इसमें आपको option दिया गया है देख सकते हैं co driver seat ये भी आपको यहाँ पे adjustable मिल जा और पीछे का कुछ seat देख सकते हैं यहाँ पे मैं आपको पीछे भी जा करके और बैट करके आपको बताओंगा इसकी comfortable zone कैसी है और पीछे में parcel tray आपको नहीं मिलता है तो चलिए पीछे चलता हूँ और बताता हूँ आपको पूल करने के लिए यहाँ से आपको lever मिला हुआ और फ्यूल भी आपको जैसे भराना हो तो यहाँ से आप पूल कर सकते हैं तो चलिए पीछे यह आप देख सकते हैं इसका रेर डोर पैनल कुछ आपको मिल जाता है इस टाइप में और यहाँ पर आपको हैंड्रेस्ट भी मिल जा रहा है और लॉक करने का हैंडल ट्वीटर इसमें नहीं है बड़ ट्वीटर लगाने का यहाँ पर ऑफसन दिया गया है और इसमें स्पीकर भी नहीं आप लगवा सकते हैं और यह इसका मैनुवल है गलास अपडॉन करने के लिए और यहाँ पर वन लिटर का बॉटल आप रख सकते हैं तो मैं अंदर बैठा हूँ द जाता है सीट बेल्ट पीछे के लिए वह को रेर्पैसेंजर के लिए वह सीट बेल्ट मील जा रहा है और इसमें हीड्रूम भी काफी अच्छा बचा हुआ है तो पीछे Karl करके काफीड़ लगा तो पीछे बैट करके काफी अच्छा लगा सगा और यहां पर आपको मिल जात देखने में गाड़ी की यह स्टेरिंग खास करके एक हूक मिल जा रहा है और यहां पर भी आपको हूक मिल जाता है यह आप देख सकते इसका ब्लास्ट में मैं आपको दिखा देता हूं और सेप्टी के बारे में बता देता हूं तो इसका पहले देख सकते डियारेल ओन करके यह कैसी दिख रही है, तो काफी सुन्दर लग रही है देखने में, और एगर सेप्टी के बाद किया जाए, तो यह तो टाटा फाइफ स्टार सेप्टी रेटिंग अल्रेडी है, साथ मैं आपको सीख सेर बैक का भी ऑफशन मिल जा रहा है, तो बात और भी बढ़िया हो गई फिर, तो अब बात आ जाती है, इसकी प्राइस की, तो अब मैं आपको प्राइस बता देता हूँ, कि प्राइस एक सोरूम आपका 8,9990 रुपईया हमारे जहारखन में, और आपका पड़ीगी 9,31,509 रुपईया, आपकी सीटी वाइस कुछ प्री प्राइस उपर नीचे हो सकती है, चलिए भाई, अब मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ, और मैं फिर मिलूँगा आपसे नेक्ट वीडियो में, तो अगर आप मेरे चैनल पर नए है, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर ले, और जितना हो सके, मेरे वीडियो को सेयर करे, वैसे मै मोटिवेट हूँगा, और आपके लिए और भी ऐसे ऐसी वीडियो लाता रहूँगा,